ओम नमः शिवाय दर्शकों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ, उम्मीद करता हूँ कि भगवान भोलेनाथ की दया से आप लोग भी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि रात को सोने से पहले कौन सा कार्य है जो ज़रूर कर लेना चाहिए और कौन सा ऐसा कार्य है जो भूल कर भी ना करें। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। वीडियो शुरू करने से पहले यदि मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है मित्रों, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की हर चीज़ की वीडियो आप तक पहुंचती रहे। चलिए शुरू करते हैं। सभी के पास एक शरीर है, दो नहीं है। हाँ मित्रों, सभी के पास एक ही शरीर है जो दो नहीं है, लेकिन उस एक शरीर में दो दो चीज़ें हैं। जैसे दो हाथ हैं, दो पैर हैं, दो आँख हैं, नाक के दो छिद्र हैं, दो किडनी है, एक दिमाग के दो हिस्से हैं। हालांकि हम यह भी कहना चाहते हैं कि आपके पास और कुछ भी दो होता है, जैसे जैसे पहला सोना और दूसरा जागना। इस सोने और जागने के बीच भी दो बातें घटित होती हैं, पहला स्वप्न देखना और दूसरा सुपुष्टि अर्थात गहरी नींद से सो जाना। आप जीवन में क्या करते हैं इसका भी कुछ रहस्य है, जैसे खाना, पीना, सूंघना, देखना, बोलना, सोचना, भाव करना, बोध करना, हंसना, रोना, स्वप्न देखना, गहरी नींद में सोना, चलना, दौड़ना, हाथों से कोई कार्य करना, संभोग करना और चुप रहना। बस यही सत्रह या अठारह काम ही करते हैं, लेकिन इन्हें अच्छे से मैसेज नहीं कर पाते हैं। लेकिन यदि आपने सिर्फ सोने को ही अच्छे से मैसेज कर लिया तो आपने आधा कार्य कर लिया, क्योंकि हम कम से कम छः से सात घंटे सोते हैं। तो यह जानना ज़रूरी है कि सोने से पहले क्या करना चाहिए, क्योंकि इसी पर हमारा भविष्य टिका रहता है। तो आइए जानते हैं। पहला है, जिस पर बिस्तर पर हम छः से सात घंटे रहते हैं, यदि वह हमारी मनमर्जी का मन मुताबिक है तो शरीर के सारे संताप मिट जाते हैं, यानी दिन भर की थकान मिट जाती है, उतर जाती है। अतः बिस्तर सुंदर, मुलायम और आरामदायक तो होना ही चाहिए, साथ ही वह मजबूत भी होना चाहिए। चादर और तकिए का रंग भी ऐसा होना चाहिए जो हमारी आंखों और मन को सुकून दे। दूसरा है, सोने से पूर्व प्रतिदिन कपूर जलाकर सोएंगे तो आपको बेहद अच्छी नींद आएगी और साथ ही हर तरह का तनाव खत्म हो जाएगा। कपूर के और भी कई लाभ होते हैं।
तीसरा है, सोने से पूर्व यदि आप बिस्तर पर वे बातें सोचें जो आप जीवन में चाहते हैं, जरा भी नकारात्मक बातों का ख्याल न करें, ध्यान न दें उस पर, क्योंकि सोने के पूर्व यानी सोने के पहले दस मिनट तक का समय बहुत संवेदनशील होता है, जबकि आपका अवचेतन मन जागृत होने लगता है। और उठने के बाद का कम से कम पंद्रह मिनट का समय भी बहुत ही संवेदनशील होता है। इसी दौरान आप जो भी सोचते हैं वो वास्तविक रूप में घटित होने लगता है। चौथा है, आप सोने जा रहे हैं तो यह भी तय करें कि आपके पैर किस दिशा में हैं, दक्षिण दिशा में है या पूर्व दिशा में है। तो दक्षिण और पूर्व में कभी भी पैर न रखें, पैरों को दरवाजे की दिशा में भी न रखें, इससे सेहत और समृद्धि का नुकसान होता है। पूर्व दिशा में सिर रखकर सोने से ज्ञान में बढ़ोतरी होती है और दक्षिण दिशा में सिर रखकर सोने से शांति, सेहत और समृद्धि मिलती है। पांचवा है, जूठे मुंह और बगैर पैर धोने नहीं सोना चाहिए। छठा है, <clears throat> अंधोमुख होकर दूसरे की शैया पर टूटे हुए पलंग पर तथा गंदे घर में नहीं सोना चाहिए। सातवां है, कहते हैं कि सीधा सोए योगी, डाबा सोए निरोगी, जिमना सोए रोगी। शरीर विज्ञान कहता है कि चित्त सोने से रीढ़ की हड्डी को नुकसान पहुंचता है, जबकि आधा सोने से आंखों को नुकसान होता है। आठवां है, सोने से दो घंटे पूर्व रात का खाना खा लेना चाहिए। रात का खाना हल्का और सात्विक होना चाहिए। नौवा है नवा है, अच्छी नींद के लिए खाने के बाद वज्रासन करें, फिर भ्रामरी प्राणायाम करें और अंत में श्वासन करते हुए सो जाएं। दोस्तों, वीडियो कैसी लगी? यदि अच्छी लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।